दोस्तों, आज इस वीडियो में हम reliance power और जयप्रकाश पावर वेंचर्स लिमिटेड को साथ में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो ये दो पेनी स्टॉक ऐसे हैं जो पिछले दिनों काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुके हैं कोविड काल में। दोनों ने लोगों को बम्पर रिटर्न तो दिया, लेकिन पिछले एक दो साल से स्टॉक बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुके हैं। क्या आने वाले समय वैसा ही रिटर्न देंगे? तो यहाँ पे बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे। दोनों कंपनियों ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया। रिजल्ट काफ़ी बेहतर है, यानी क्वार्टर थ्री के मुकाबले कंपनी ने काफ़ी अच्छा किया है। क्या आने वाले समय में फिर से एक ज़बरदस्त तेजी का दौर शुरू होगा? तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे बड़ी बात है कि एफआई की पहली पसंद है ये दोनों स्टॉक, और एफआई बाजार में फिर से खरीदार बन चुके हैं। मई महीने में वो लगातार खरीदारी करें, तो क्या उनका निवेश इन स्टॉक की तरफ आएगा? ये सारी बातें जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बी एस ई सेंसेक्स की आज बात करें तो 61,560 के स्तर पर क्लोजिंग थी। 371 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली, यानी 0.60 परसेंट बी एस ई सेंसेक्स गिरा। और दूसरा ट्रेडिंग सेशन है जब बाजार में गिरावट देखने को मिली है। नतीजा ये रहा कि निफ्टी एनर्जी में भी गिरावट देखने को मिली। आप देख सकते हो 23,901 के स्तर पे करीब 0.53 परसेंट यानी लगभग आधा परसेंट की गिरावट थी। अब इंटरनेशनल मार्केट खुल चुका है और वहाँ से सिग्नल पॉजिटिव निकल के आ रहे हैं। डाउ जोन की बात करें तो thirty three thousand one hundred fifty five के स्तर पे 0.44 परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। एस एन पी 500 की बात करें तो 4128 के स्तर पे 0.44 परसेंट की तेजी वहाँ पर भी बनी हुई है। नेस्डेक कॉम्पोजिट की बात करें तो 12,385 के स्तर पे 0.34 परसेंट की तेजी है, लेकिन रजल 2000 इंडेक्स में 1736 के स्तर पे point one point four four percent की गिरावट है। ओवरऑल देखें तो सिग्नल ठीक दिखाई दे रहे हैं, मिक्स सिग्नल जरूर है, लेकिन अगर यही सिनेरियो रहा तो कल बाजार में कुछ पॉजिटिव संभावना बन सकती है। बाजार के लिए जो सबसे अच्छी गुड न्यूज है कि लगातार एफआई बाजार में खरीदारी करे। पूरे मई महीने में उन्होंने खरीदारी की है। आप देख सकते हो आज भी उन्होंने 149 को बीच का नया इन्वेस्टमेंट किया है। ये इन्वेस्टमेंट भले ही कम हो लेकिन लगातार बायर बने हुए। पूरे इस महीने में करीब उन्होंने 16,519 को बीच का नया इन्वेस्टमेंट कर लिया है और इसी वजह से कह सकते हैं कि ये दोनों स्टॉक कमाल सकते हैं क्योंकि इन दोनों स्टॉक में एफआई का काफ़ी अच्छा निवेश है। jp power की बात करें तो आज स्टॉक की क्लोजिंग 5.70 पर यहाँ पे 1.79 परसेंट की शानदार तेजी देखने को मिली। एक तरफ तो बाजार में काफ़ी बड़ी गिरावट थी, लेकिन खरीदारी के दम पे स्टॉक ने अच्छी खासी पॉजिटिव क्लोजिंग दिखाई है। अब यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले पाँच साल के हिसाब से स्टॉक ने 54 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, लेकिन थ्री ईयर के हिसाब से 470 परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया है। एक तरह से ये मल्टी बैगर साबित हुआ है। वन रुपीज़ के आसपास स्टॉक था, उसके बाद लगातार दौड़ा।
वन ईयर के हिसाब से देखें तो स्टॉक का 17.9 परसेंट यानी लगभग 18 परसेंट का निगेटिव रिटर्न है। थ्री मंथ के हिसाब से भी स्टॉक ने 16 परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। वन मंथ के हिसाब से भी फाइव परसेंट का निगेटिव रिटर्न है, यानी पिछले एक साल से स्टॉक लगातार निगेटिव बना हुआ है, लेकिन अब स्टॉक के अंदर निचले लेवल से फिर से करंट आने लगा है। अब यहाँ पे कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है। आप देख सकते हो मार्च 2022 में कंपनी का रेवेन्यू 1406 करोड़ रुपीस के आसपास था, जो जून 2022 में बढ़ के 1820 करोड़ तक पहुंच गया। लेकिन उसके बाद सितंबर में कमी आई, 1385 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू जो दिसंबर 2022 में कम होकर 1201 करोड़ तक पहुंच गया था। लेकिन इस बार रेवेन्यू फिर से बढ़ा है। आप देख सकते हो मार्च क्वार्टर में 1380 करोड़ रुपीस का कंपनी को रेवेन्यू मिला, यानी निचले लेवल से एक अच्छी खासी रिकवरी आई है। अब आप देख सकते हो कि रेवेन्यू बढ़ना शुरू हो चुका है। इसके अलावा कंपनी के लॉस में भारी कमी आई है। मार्च 2022 में कंपनी को 2.27 करोड़ बीच का लॉस था। जून में कंपनी को 240 करोड़ बीच का शानदार प्रॉफिट हुआ। सितंबर में प्रॉफिट घट के 75 करोड़ तक आ गया और दिसंबर क्वार्टर में तो 218 करोड़ का भारी लॉस हुआ था। लेकिन इस बार मार्च क्वार्टर में लॉस घट के 43.99 करोड़ तक आ गया, यानी कंपनी का लॉस फिर से कम हुआ है, यानी कंपनी फिर से एक तरीके से पटरी पे आने लगी है और ये स्टॉक तेज़ी से आगे बढ़ सकता है क्योंकि कंपनी की खुद की कोल माइंस दो है और जिस नीति आयोग की रिपोर्ट करेगी 2030 तक कोल डिमांड पीक पर होगी तो ये कंपनी कमाल कर सकती है। और इन्होंने अपने सीमेंट ग्रेडिंग के बिजनेस को बेचा, जिससे इनका काफ़ी कर्ज भी कम हुआ है। आप देख सकते हो इसके फंडामेंटल काफ़ी अच्छे हैं। मार्केट के अब 3886 करोड़ बीच के आसपास है। करंट प्राइस की 5.70 की है, लो 5.15 का है और हाई 9.45 का है। यानी फिलहाल स्टॉक अपने निचले लेवल की तरफ ही है। स्टॉक का पी 68.10 है, बुक वैल्यू इसकी 15.20 की है और इसका R O C five point one six percent है और R O E point five five percent है। फेस वैल्यू टेन है। तो देख सकते हो फंडामेंटल इसके ठीक लग रहे हैं इस लेवल के हिसाब से। अब यहाँ पे हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें, दिसंबर क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग 24 परसेंट के आसपास थी, मार्च में भी अनचेंज है। लेकिन एफआई ने अपनी होल्डिंग को बढ़ा दिया। दिसंबर क्वार्टर में 3.67 परसेंट के शेयर थे जो अब बढ़ के 4.97 परसेंट तक आ गए, यानी 5 परसेंट के आसपास की होल्डिंग एफआई की हो चुकी है। तो जिस स्टॉक के अंदर एफआई ने 5 परसेंट के आसपास अगर होल्डिंग ली है तो वाकई में स्टॉक आने वाले समय कमाल कर सकता है। तो एफआई ने जम के खरीदारी की है मार्च के दौरान। डीआई की बात करें तो 22.15 परसेंट की होल्डिंग थी दिसंबर क्वार्टर में, जो इस समय 22.19 परसेंट के आसपास हुई है। तो डीआई ने भी अपनी होल्डिंग को थोड़ा सा बढ़ा दिया है, ये बहुत बड़ा शुभ संकेत है। फिलहाल जनरल पब्लिक के शेयर कम हुए, 50.18 परसेंट के आसपास होल्डिंग थी दिसंबर क्वार्टर में, जो इस समय 48.85 परसेंट के आसपास है। तो जनरल पब्लिक की होल्डिंग कम हुई है, जबकि एफ I D I ने जम के खरीदारी की है और इसीलिए स्टॉक वाकई में कमाल कर सकता है। एक लॉन्ग टर्म का लेके इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। अगर आप इसके सेल्स को देखो तो आपको समझ आएगा टेन ईयर के हिसाब से सेल्स इसका नाइन परसेंट पॉजिटिव था, थ्री ईयर के फाइव ईयर के हिसाब से थ्री परसेंट पॉजिटिव, थ्री ईयर के हिसाब से ट्वेंटी वन परसेंट पॉजिटिव, लेकिन इस टी टी ट्वेंटी फाइव परसेंट पॉजिटिव है। तो पिछले दस साल में सबसे शानदार सेल्स इस समय आपको दिखाई देगा।
प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो टेन ईयर के हिसाब से माइनस सेवनटीन परसेंट है, फाइव ईयर के हिसाब से fifteen percent positive, three year के हिसाब से ट्वेंटी सेवन परसेंट पॉजिटिव, यानी प्रॉफिट काफ़ी अच्छा था। इस वजह से शेयर की प्राइस भी बढ़ी थी, लेकिन इस T T M minus forty seven percent है, तो प्रॉफिट गिरा है उस हिसाब से शेयर की प्राइस भी गिरी है, लेकिन इस बार प्रॉफिट में धीरे धीरे रिकवरी शुरू हुई है, ये काफ़ी अच्छी बात है और आने वाले समय डेफिनेटली स्टॉक एक अच्छा रिटर्न हमें दे सकता है। आप इसकी रेटिंग को देख सकते हो, काफ़ी अच्छी है। मास्टर रेटिंग फाइव स्टार में से फाइव स्टार की रेटिंग है। ईपीएस स्टैंड इसकी वीक है, फाइव स्टार में से टू स्टार की रेटिंग है, लेकिन बाय डिमांड के मामले में फाइव स्टार में से फोर स्टार की रेटिंग है, जो काफ़ी ज़बरदस्त है। प्राइस स्टैंड इसकी कमज़ोर है, फाइव स्टार में से टू स्टार की रेटिंग है और ग्रुप रैंक भी फाइव स्टार में से टू स्टार की रेटिंग। ओवरऑल इसकी रेटिंग काफ़ी अच्छी है। अब इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है इस लेवल पे, क्योंकि स्टॉक में एफआई ने खरीदारी शुरू कर दिया है। स्टॉक वाकई में कुछ नया कर सकता है, पुरानी दस रुपये ग्यारह रुपये की हाई तोड़ के नई हाई बना सकता है। चलते हैं reliance power की तरफ। इलेवन पॉइंट फाइव फाइव पर की क्लोजिंग थी, जहाँ पे one point two eight percent की हमें गिरावट देखने को मिली। अब यहाँ पे देखें तो कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट काफ़ी बेहतर रहा है। मार्च 2022 में इनका revenue one thousand eight hundred forty six crore के आसपास था, इस बार one thousand seven hundred thirty crore के आसपास रहा है। तो रिवेन्यू थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन कंपनी वो आ गई है भारी प्रॉफिट में। मार्च 2022 में कंपनी को six hundred fifty eight crore का लॉस था, जून में one hundred sixty one crore का लॉस, सितंबर में थ्री हंड्रेड फोर्टी करोड़ का लॉस था और दिसंबर क्वार्टर में two hundred ninety two crore का लॉस था, लेकिन इस बार मार्च क्वार्टर में थ्री हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ है। तो भारी लॉस से कंपनी प्रॉफिट में आ गई है और इसीलिए स्टॉक आने वाले समय डेफिनेटली कमाल कर सकता है। और ब्लैक स्टोन जैसे बड़े इन्वेस्टर इसमें निवेश कर रहे हैं, वर्दे पार्टनर से काफ़ी बड़ा निवेश किया, शेयर खरीदा प्रमोटर कोटे से, तो बिल्कुल इसमें इन्वेस्टमेंट का मौका बनता है। सबसे जो अच्छी बात है, कंपनी अपनी लगातार लाइबिलिटीज़ कम कर रही है। मार्च 2021 में fifty thousand seven hundred eighty two rupees के आसपास थी, जो मार्च 2022 में घट के forty nine thousand eight hundred twelve rupees के आसपास आएगी और मार्च 2023 में ये forty eight thousand five hundred thirty five rupees के आसपास आएगी। यानी लगातार आप देख सकते हो कि कंपनी अपनी लाइबिलिटीज़ को कम कर रही है, यानी कंपनी अंदर से मजबूत हो रही है। इसके अलावा देख सकते हो कैश फ्लो बढ़ा है। मार्च 2022 में जहाँ पे ट्वेंटी वन रुपीज़ के आसपास था, जो मार्च 2023 में कंपनी के पास कैश फ्लो फोर्टी सिक्स करोड़ रुपये तक आ गया है। तो कंपनी के कैश फ्लो में भी वृद्धि हुई है। और यहाँ पे अगर आप देखें इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न तो आपको ये समझ में आएगा कि वाकई में स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। यहाँ पे एफआई का निवेश दिसंबर क्वार्टर में seven point eight three percent के आसपास है, जो इस समय seven point three five percent के आसपास है। थोड़ा सा निवेश जरूर कम हुआ है, लेकिन एफआई ने जम के खरीदारी की हुई है। डीआई की बात करें तो उनकी three point two seven percent की होल्डिंग थी क्वार्टर थ्री में, जो इस समय three point one seven percent हुई है, यानी डीआई ने भी थोड़ी सी होल्डिंग कम की है। जनरल गवर्नमेंट की यहाँ पे पॉइंट जीरो वन परसेंट की होल्डिंग है और जनरल पब्लिक की sixty four point four seven percent की होल्डिंग है और प्रमोटर के पास लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट के शेयर है। कुल मिला के शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा है। अगर हम इसके रेटिंग को देखें तो मास्टर रेटिंग फाइव स्टार में से फोर स्टार की रेटिंग है। बायर डिमांड के मामले में देखें तो फाइव स्टार में से फाइव स्टार की रेटिंग निकल के आ रही है, लेकिन इसकी ईपीएस सिस्टम फाइव स्टार में से टू स्टार की रेटिंग है, जो कम कह सकती है। प्राइस स्टैंड भी इसकी थोड़ी सी वीक है, फाइव स्टार में से मात्र टू स्टार की रेटिंग है और ग्रुप रैंक फाइव स्टार में से टू स्टार की रेटिंग है। ओवरऑल रेटिंग ठीक लग रही है। कुल मिला के देख सकते हो कि इसमें निवेश किया जा सकता है। और जो सबसे बड़ी बात है कि कंपनी ग्रीन एनर्जी में सक्रिय है, विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी के प्रोजेक्ट भी कर रही है और ये सरकार का आने वाले समय का एक बड़ा एक विजन है जहाँ पे सरकार इसमें बहुत सारा सपोर्ट कर रही है, जिसका फ़ायदा अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की इस कंपनी को हो सकता है। और अनिल अंबानी के पास फिलहाल इस कंपनी के अलावा देखें तो दूसरा कोई काम भी नहीं है, सिर्फ रिलायंस इंफ्रा और reliance power ही है जिसको वो लेके आगे बढ़ सकते हैं। तो बिल्कुल ये इन्वेस्टमेंट का मौका है, ये दोनों स्टॉक आने वाले समय अच्छा रिटर्न आपको दे सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.